नमस्कार, आप देख रहे हैं गाँव_के_लोग और मैं हूं रामजी यादव। आज हम लखनऊ में जाने माने आलोचक वीरेंद्र_यादव के घर उपस्थित हैं और उनसे बातचीत कर रहे हैं गाँव_के_लोग चैनल के लिए। हाँ, तो हम लोग बलचनवा और कालीचरण के से लेकर आगे की प्रक्रिया में थे कि जब इक्कीसवीं शताब्दी में भी यह सवाल मुसलसल बना हुआ है कि क्या अभी हमको ब्राह्मण नेतृत्व के बीच में ही काम करना पड़े, नीचे ही काम करना पड़ेगा, क्योंकि धीरे धीरे उनकी शक्तियां तिरोहित होती जा रही हैं, नेतृत्व रह गया है, कतारें गायब हो गई हैं।
हाँ, देखिए, भारतीय समाज में एक परिवर्तन का भी दौर है, संक्रमण का भी दौर है, और मंडल के बाद जिस तरह की राजनीतिक और सामाजिक स्थितियां हुई हैं तो राजनीति का चेहरा भी बदला है और उसी का परिणाम है कि जो यानी कि भारतीय जनता पार्टी जो कि मुख्यतः सवर्णवादी पार्टी है और सवर्णों के मुख्य आधार वाली पार्टी है, वह भी जो है एक पिछड़ों से किनारा कशी नहीं कर पा रही है।
जी।
उत्तर प्रदेश में चाहे कल्याण सिंह का नेतृत्व हो या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से आए हुए नरेंद्र_मोदी का नेतृत्व हो, उसमें उसको भी पिछड़े के साथ जोड़ करके प्रस्तुत किया जाता है। और बाकी जो हमारे हिंदी प्रदेशों की राजनीति हो, चाहे बिहार की हो चाहे उत्तर प्रदेश की हो, इसमें जो है हाशिए के समाज का, दलितों का, पिछड़ों का एक उभार हमको राजनीति में दिखाई पड़ रहा है। और जिसे कहा जाए कि नब्बे के बाद जो है लोकसभा और विधानसभाओं का एक जो है संरचना बदली है, स्वरूप बदला है और दलित और पिछड़े समाज से की संख्या, उनका प्रतिनिधित्व बढ़ा है। लेकिन उसी दौर में मैं इसको इस तरह भी देखता हूँ कि राजनीति में जिसे का हिस्सेदारी, यानी कि इन वर्गों से आए हुए लोग तो राजनीति में जो है आए, उनका प्रतिनिधित्व बढ़ा, लेकिन इन वर्गों की जो राजनीति है, यानी जो सामाजिक आधार है, वो सामाजिक आधार यानी कि व्यक्ति के रूप में प्रतिनिधित्व बढ़ा, लेकिन मुद्दों के रूप में समाज के आधार पर जो नई आर्थिक नीतियां हैं, उन नई आर्थिक नीतियों के कारण जो है एक मतलब जिसे आर्थिक_जनतंत्र जिसको हम कहते हैं, यानी कि सामाजिक_जनतंत्र में हिस्सेदारी तो हुई लेकिन आर्थिक_जनतंत्र में हिस्सेदारी नहीं हुई, यह एक स्थिति है। तो मैं इसे जो है एक ब्राह्मण नेतृत्व के रूप में या सवर्ण नेतृत्व के रूप में कम देखता हूँ। मैं ये देखता हूँ कि अगर बहुजन_समाज_पार्टी या यहाँ की जो समाजवादी_पार्टी है, समाजवादी_पार्टी का नेतृत्व मान लीजिए एक पिछड़े वर्ग से आए हुए नेता के द्वारा है, या राष्ट्रीय जनता दल का बिहार में नेतृत्व एक पिछड़े वर्ग के आए हुए नेता के द्वारा है, या मायावती का नेतृत्व एक दलित वर्ग के द्वारा है, है इससे बहुत फ़र्क नहीं पड़ता है। फ़र्क इस बात से पड़ता है कि जो राष्ट्रीय जनता दल है या समाजवादी_पार्टी है या बहुजन_समाज_पार्टी है, किस तरह की नीतियां अपना रहे हैं। तो मुझे लगता है कि कांशीराम के बाद जो समाज के अंदर जो है एक नया दृष्टिकोण शुरू हुआ था, जो एक सुधार का दृष्टिकोण जो हुआ था और जो एक चेतना का उभार हुआ था, वो आंदोलन कहीं पीछे गया है। है? और ये जो पार्टियां हैं, बहुजन समाज की जो पार्टियां हैं, चाहे समाजवादी_पार्टी हो, चाहे ये बहुजन बी एस पी हो, तो ये ये दोनों ही पार्टियां एक आर्थिक स्तर पर या आर्थिक_जनतंत्र के स्तर पर जो काम इन्हें करना चाहिए था, यानी कि लोहिया का नाम लेकर के राजनीति करने वाली पार्टी या अंबेडकर का नाम लेकर के राजनीति करने वाली पार्टी, लोहिया और अंबेडकर का ये नाम तो लेते हैं, लेकिन लोहिया और अंबेडकर के आदर्शों के लिए समाज के बीच में, समाज की जड़ों के बीच से, गांव में, कस्बों में जिस तरह काम करना चाहिए उस तरह काम नहीं करते। ये कठिनाई है।
अच्छा, एक एक और भयानक बात जो मैं देख रहा हूँ पिछले कुछ वर्षों से, क्या कई वर्षों से, इसके परिणाम स्वरूप एक तरह का संकीर्णतावाद भी आया है अभी, कि किसी भी जाति समूह का नेतृत्व उसी जाति समूह से निकला हुआ कोई व्यक्ति कर सकता है। आप उत्तर प्रदेश में भी देख सकते हैं, बिहार में भी देख सकते हैं, अति पिछड़ा का नेतृत्व अति पिछड़ा ही करेगा, माझी का नेतृत्व माझी करेगा, राजभर का नेतृत्व राजभर, यादव का यादव। ये जो भरोसा छीजा है, क्या इसके पीछे वही कारण है जो परंपरा चली आ रही है? आपको क्या लगता है?
नहीं, मैं ये समझता हूँ राम जी कि देखिए, जाति उन्मूलन की बात बाबा साहब अंबेडकर ने कही थी और एनिहिलेशन ऑफ कास्ट लिखा ही था उन्होंने।
जी।
लोहिया भी जात मतलब वर्ण से वर्ग तक की यात्रा की बात लोहिया भी करते थे, लेकिन वो जो जो राजनीतिक वैचारिकी थी जिस पर लोहिया ने भी काम किया, अंबेडकर भी के अनुयायियों ने भी शुरू के दौर में काम किया, कांशीराम भी उसको आगे तक ले आए, लेकिन बाद में जो है वो वैचारिकी तिरोहित हो गई और उसके पीछे जो है प्रतिनिधित्व की राजनीति सामने आ गई। यानी कि उन जातियों से या उन वर्गों के लोग विधानसभाओं में हों, उनमें लोकसभाओं में हो, यह बात तो की गई, लेकिन भारतीय समाज की जो संरचना है और जिन हालातों के कारण संरचना है, यानी कि मैं सबसे बड़ी बात तो भूमि सुधार की करूँगा कि मंडल का खाली नौकरियों के आरक्षण की बात नहीं थी वो, हाँ हाँ, और उसमें भूमि सुधार की भी बात कही गई थी, लेकिन भूमि सुधार किसी के एजेंडा में नहीं है, है यानी कि मंडलवादी जो पार्टियां हैं, जो दल हैं, जो नेता हैं, किसी के एजेंडे पर भूमि सुधार नहीं है।
अभी तो इसीलिए याद किए जाते हैं। जी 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 नहीं है,
तो व्यापक भारतीय समाज में परिवर्तन की चाहत और जो परिवर्तन का एजेंडा जिस तरह से जो है अपनाना चाहिए था, वो किसी पार्टी ने उसको अपनाया नहीं है। तो देखिए, बहुत फ़र्क नहीं पड़ने वाला है आज के समय में, यह फ़र्क तो पड़ने वाला है। जिस तरह से एक हिंदू राष्ट्र और हिंदुत्व का नारा है और जिस तरह से जनतंत्र सिकुड़ रहा है, उसके प्रतिकार के लिए तो यह आवश्यक है कि इस जो जनतांत्रिक शक्तियां हों वो एक हों और जो संविधान को बचाया जाए, संवैधानिक मूल्यों को बचाया जाए। लेकिन जो उसके आगे की बात थी, जो बाबा साहब अम्बेडकर ने कहा था कि अगर राजनीतिक जनतंत्र सामाजिक जनतंत्र में न बदला, आर्थिक जनतंत्र में न बदला, तो राजनीतिक जनतंत्र भी खतरे में पड़ जाएगा। तो आज की हालत यह है कि पहला कदम तो राजनीतिक जनतंत्र को बचाना है, क्योंकि इस समय राजनीतिक जनतंत्र ही खतरे में है।
खत्म है जी।
उसके बाद की जो बात थी कि इसको सामाजिक जनतंत्र और आर्थिक जनतंत्र में बदलना है, तो ये परिवर्तनकामी जो राजनीति है, चाहे समाजवादी_पार्टी जिसका एक जो है नारा देती है, या बहुजन_समाज_पार्टी जिसका नारा देती है, या राष्ट्रीय या तमिलनाडु में डी एम के देती है, या कम्युनिस्ट_पार्टियां भी जो देती हैं, यानी कि जो एक है। अब एक बात ये कही जाने लगी कि अंबेडकर और मार्क्स है, इन दोनों के आदर्शों का एक सहमेल किया जाए, और तो यह सहमेल मैं समझता हूँ, यह सहमेल महज जो है एक सैद्धांतिक आधार पर ही नहीं होगा, बल्कि एक जो है समाज के जड़ मूल स्तर पर कार्य करने से होगा। और दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति यह है कि जो कैडर बेस्ड पार्टियां थीं, कम्युनिस्ट_पार्टियां थीं, वो कैडर बेस्ड पार्टियां भी जो है अब जो है उनका जो राजनीति का मुहावरा हो गया है, वो राजनीति का मुहावरा जो है जो स्थापित पार्टियां हैं उन्हीं के मुहावरे को अपनाने लगी। और मैं इसको ये कहता हूँ कि जो परिवर्तनवादी जो पार्टियां रही हैं वो सवर्ण_मुहावरे में राजनीति कर रही हैं। तो मैं समझता हूं कि यह दिक्कत है और सवर्ण_मुहावरे को छोड़ करके वो चाहे फिर बार बार मैं वो नाम लेता हूं उन पार्टियों का, बहुजन_समाज_पार्टी और ये जो चाहे इनका सोशल इंजीनियरिंग हो, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि भाई उत्तर प्रदेश के अंदर जो है समाजवादी_पार्टी जो है परशुराम की मूर्ति लगाने की बात कर रही है और उनका फरसा उठाए हुए नेताजी दिखाई पड़ रहे हैं, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
हाँ, जबकि आप ये देखिए कि बहुजन आंदोलन का के जो महान प्रणेता ज्योतिबा फुले ने गुलामगिरी के एक छोटे से अध्याय में कहा था, आदि नारायण परशुराम, अगर तुम जीवित हो तो फला तारीख को पुणे में आकर मुझसे मिलो, नहीं तो मैं तुमको मुर्दा घोषित करूंगा।
हाँ बिल्कुल, हाँ है,
और ये डेढ़ सौ साल पहले की बात है। और उसके बाद भी मुझे लगता है कि पिछड़ों की कोई वैचारिकी नहीं पैदा हो पाई।
हाँ तो हाँ
गुलामगिरी जैसी पोथी भी मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा लोगों ने पढ़ी नहीं।
नहीं पढ़ी है, सही बात है।
और ये बहुत, तो एक सांस्कृतिक व्यक्ति के रूप में, एक सांस्कृतिक कार्यकर्ता के रूप में आपकी जो पहलकदमियाँ रही हैं, उसके अनुभवों से सीखते हुए क्या आगे कोई ऐसा रास्ता आपको लगता है कि कम से कम लोगों के बीच जो एक विचार विमर्श की स्थिति है उसकी प्रक्रिया को और तेज किया जाए, जिससे कि एक राजनीतिक जनतंत्र की बात लोगों के दिमाग में आए, सामाजिक_जनतंत्र की बात लोगों के दिमाग में आए और और आर्थिक_जनतंत्र की जो खामियां हैं उसमें जिन लोगों का वर्चस्व बना हुआ है उस वर्चस्व के खिलाफ वो आगे एक विमर्श की स्थिति में आ सकें, फिर व्यवहार की स्थिति में आए। कोई ऐसा क्या लगता है कि क्या कैसे हो सकता है ये?
नहीं, मैं थोड़ी उम्मीद देखता हूँ आज की जो युवा पीढ़ी है, खासकर देखिए जो विश्वविद्यालयों में की जो नई पीढ़ी है और उसके बीच में जो बहुजन समाज से, यानी जो दलित समाज से और जो <clears throat> बाकी बहुजन समाज से आए हुए जो युवक हैं और जो वहाँ पर चाहे अम्बेडकरवादी स्टूडेंट एसोसिएशन हो या इस तरह के जो संगठन हैं, उनके बीच में जिस तरह की बहसें हैं, जिस तरह के विमर्श हैं, तो वो युवा पीढ़ी उन चीज़ों को पढ़ लिख रही है और वैचारिक रूप से संपन्न है।
जी।
तो और वो देखिए वो आई I Ts में भी दिखाई पड़ रहा है और बहुत से जो एक Indian Institute of Social Studies या इस तरह के जो बड़े बड़े संस्थान हैं और आई I am में, आई I T में भी थोड़े थोड़े संख्या में हैं। तो मैं समझता हूं कि जो नई पीढ़ी है उस नई पीढ़ी में एक चेतना संपन्न पीढ़ी पैदा हो रही है और अब मुझे उम्मीद जो है स्थापित राजनीतिक दलों से कम है और जो राजनीतिक जो तंत्र है उस स्ट्रक्चर के जो बाहर के लोग हैं, है उस स्ट्रक्चर के बाहर के लोग हैं, मैं समझता हूं कि उनसे उम्मीद ज़्यादा है।
हम्म।
और जो कुछ लोग ईमानदारी के साथ जो हैं, चाहे महाराष्ट्र में हो या तमिलनाडु में हो, आप देखिए कि इस बीच हुआ क्या। इस बीच पिछले पाँच छः सात सालों में जो ऐसे बुद्धिजीवी थे जो ज़मीनी रूप से जुड़े हुए थे, चाहे कांचा इलैया का मैं नाम लूँगा है, तो कांचा इलैया पर प्रहार किया गया, उनकी पुस्तकों को प्रतिबंधित करने की बात की गई। पेरुमल मुरुगन का उपन्यास जो था, हाँ, उन्होंने कहा कि मेरे लेखक की मदद, तो सवाल ये कौन थे पेरुमल मुरुगन, कौन है कांचा इलैया, या जो है पानसरे और कलबुर्गी, गौरी लंकेश, इनकी हत्याएं हुई, क्यों हुई?
उन्होंने तो घोषित ही कर दिया कि मर गए लेखक।
तो सवाल ये है कि ये व्यक्ति के रूप में या एक खाली बुद्धिजीवी के रूप में नहीं, ये समाज से जुड़े हुए लोग थे, परिवर्तनकामी चेतना के साथ जुड़े हुए लोग थे। तो खतरा जो है, यानी कि इस समाज के लिए एक चुनौती जो है, आज की स्थापित राजनीतिक पार्टियां नहीं हैं, बल्कि ये बुद्धिजीवी हैं और ये जो सोचने समझने वाले लोग हैं। तो इसीलिए एक कांचा इलैया, एक पेरुमल मुरुगन, एक कलबुर्गी और ये जो भी लोग गौरी लंकेश, ये इतने बड़ी चुनौती के रूप में प्रस्तुत हो जाते हैं कि उनका जो है भौतिक रूप से उन्हें समाप्त करना पड़ता है। मुझे लगता है कि चाहे वो जे एन यू हो, सवाल जे एन यू पर इतना हमला क्यों है? इसलिए हमला है कि जे एन यू जो है वहाँ विचारों का जनतंत्र था, हर तरह के विचारों की आवाजाही थी, यानी कि स्थिति ये कि एक तरफ जो है धर्म का बोलबाला इस तरह की, दूसरा वहाँ महिषासुर को लेकर के नई डिबेट या सारे मुद्दों को लेकर के एक नए किस्म की की, की डिबेट, या रोहित वेमुला को लेकर के जितना बड़ा आंदोलन खड़ा हो गया। तो मैं समझता हूं कि रोहित वेमुला या मतलब जो है जे एन यू के अंदर जो है, चाहे जामिया के अंदर नागरिकता के कानून को लेकर के हो, तो ये जो नई चेतना वो है, तो उस नई चेतना में अल्पसंख्यक समाज भी शामिल है, स्त्रियां भी शामिल हैं, दलित भी शामिल हैं और जो है पिछड़े समाज के लोग भी शामिल हैं। अब देखिए, मैं थोड़े समय के पहले मैं जौनपुर के ही एक गांव में एक शादी में गया हुआ था, तो वहाँ संविधान जो का प्रियम्बल पढ़ा गया और जो है किसी भी तरह का कर्मकांड नहीं हुआ, किसी तरह का न, तो ये नई पीढ़ी कर रही है। उसमें दिल्ली के विश्वविद्यालय के शोध छात्र थे, इलाहाबाद विश्वविद्यालय के शोध छात्र थे, और तो इस तरह का जो एक नई पीढ़ी है उससे मैं उम्मीद देखता हूँ और मैं समझता हूँ कि यह एक जो है संक्रमण काल है और इससे उभरेगा हमारा समाज।
अच्छा, नई पीढ़ी के जो लोग जिन लोगों को आइकन बना रहे हैं, जैसे रामस्वरूप वर्मा को बना रहे हैं या जगदेव प्रसाद को बना रहे हैं, ललई सिंह को बना रहे हैं, उन लोगों को लेकर हिंदी साहित्य में और हिंदी आलोचना में बहुत कि उसकी मुख्यधारा में कोई सुगबुगाहट कभी रही, कोई मूल्यांकन ही नहीं किया, जाने नहीं दिया वैसे। लेकिन जो जिस नई पीढ़ी को आप उम्मीद की नज़र से देख रहे हैं, ये उन लोगों को अपना नायक मानती है।
हाँ, ठीक बात।
तो ऐसा क्यों, विपर्य ऐसा क्या है कि एक समय में उनके उनका मूल्यांकन नहीं हुआ? इस इस बात की तरफ कोई आ, आपको लगता है कि उसकी तरफ फिर से देखना चाहिए?
अब देखिए, ऐसा ना कि ये जो है इतिहास का जो कालक्रम रहा है तो उसमें हमारा जो समाजशास्त्री जो अध्ययन हुए, जो इतिहास के अध्ययन हुए, तो उनमें ये चीज़ें उपेक्षित रहीं। ये सही है, चाहे ललई सिंह की बात हो या रामस्वरूप वर्मा या इस तरह के जो बहुत से एक हैं, और वो खाली हिंदी क्षेत्र ही नहीं है, और भी क्षेत्रों में इस, इस तरह हुआ कि इस तरह के जो समाज सुधार आंदोलन जो जड़ों में थे, वो समाज सुधारक आंदोलक समाजशास्त्रीय अध्ययनों में उनका उल्लेख नहीं हुआ है या बहुत कम हुआ है। और जहां उल्लेख हुआ है, जैसा पार्था चटर्जी ने या जी एलेक्सिस ने किताब लिखी है फ्रेगमेंट्स ऑफ इंडियन नेशन, तो उसमें उन्होंने बहुत से इस तरह के नाम लिए हैं और इन इन इनका उल्लेख किया है उन्होंने। लेकिन जो समाजशास्त्र की जो मुख्य धारा है और जो समाजशास्त्री रहे हैं, उन्होंने इसे अपने अध्ययन का विषय नहीं बनाया है। जैसे कि मैं भारतीय चिंतन परंपरा जो के दामोदरन की, की किताब है, तो उस के दामोदरन की किताब में राजा राम मोहन राय भी हैं, उसमें इकबाल भी हैं, उसमें नेहरू भी हैं, उसमें गांधी भी हैं, लेकिन उसमें कौन नहीं है?
जी।
उसमें नहीं होने वालों में ज्योतिबा फूले हैं, उसमें जो नहीं है पेरियार रामास्वामी नायकर हैं। तो अब सवाल यह है कि फूले नहीं है, नायकर नहीं है, अंबेडकर नहीं है, ये तो बहुत बड़े आइकॉन थे, राष्ट्रीय स्तर के लोग थे, तो ये भी उसमें नहीं है। तो इसलिए जो क्षेत्रीय स्तर के लोग थे वो उसमें नहीं। तो ये एक अच्छी शुरुआत है कि ये ध्यान दिया जा रहा है हमारी नई पीढ़ी के द्वारा कि चाहे जगदेव प्रसाद के बारे में हो, चाहे मतलब उनके चीज़ों को, उनके लेखन को संग्रहित किया जा रहा है, उनकी रचनावलियों पर काम किया जा रहा है, तो यह काम हो रहा है। और मैं समझता हूँ कि जो है इन वर्गों से आए हुए, देखिए मैं एक नाम लूँगा ग्रैमची है, तो ग्रैमची यही बात करते थे, वो ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल की बात करते थे, आवयविक बुद्धिजीवी, यानी कि जो समाज की जड़ों में रचा बसा हो, यानी बुद्धिजीवी का जो कॉन्सेप्ट था वो ये नहीं कहते थे कि एकेडमिया से, विश्वविद्यालयों से आया हुआ हो बुद्धिजीवी और वो है, वो किसी भी पेशे से हो सकता है, लेकिन वो जो है बदलाव की चेतना से संबंध हो, समाज की जड़ों में जुड़ा हुआ हो।
जी जी कि वैसी
तो जो मेहनत कश समाज से जो आए हुए, चाहे युवा हो चाहे छात्र हो, यह जो वर्ग आया हुआ है, मैं समझता हूँ कि ये एक जो है नया वैचारिक नेतृत्व देगा और जो चीज़ें जो हैं उपेक्षित रही हैं, हाशिए पर रहा है जो चिंतन, उस चिंतन के बारे में सोच विचार यह हो रहा है, तो यह एक उम्मीद की एक किरण है मुझे लगती है।
नहीं, आप निराश नहीं हैं उस तरीके से।
नहीं, बिल्कुल नहीं निराश हूँ।
अच्छा, अभी आप इधर बीच क्या आपका लिखना चल रहा है, क्या किन चीज़ों पर योजना में आपकी क्या है?
मैंने दरअसल अभी एक किताब अपनी उपन्यास और उपन्यास और वर्चस्व की सत्ता तो पहले आ गई थी मेरी, उसके बाद जो है उपन्यासों पर ही मैंने कुछ और काम किया और जो छूट गए थे उन उपन्यासों पर मैंने लिखा। तो अभी हमारी एक पुस्तक संभवतः इसी माह या अगले माह तक आ जाएगी, उपन्यास और देश है। तो मुख्य रूप से मैं, मैं समझता हूँ कि जो हमारा हाशिए का समाज है और हाशिए के समाज पर केंद्रित जो हमारा जो कथात्मक लेखन है, जो उपन्यास है, उन चीज़ों पर जिस तरह से काम होना चाहिए था नहीं हुआ है।
जी।
तो मैं एक तुलनात्मक अध्ययन, यानी कि दूसरी जो हमारा उपन्यास आलोचना किताब, इसके बाद जो अगली जो है, तो वो मेरी योजना का हिस्सा ये है कि अन्य भारतीय भाषाओं के साथ जो इस तरह का लेखन हुआ है, हाशिए के समाज पर केंद्रित लेखन, हिंदी के साथ उसका तुलनात्मक अध्ययन के साथ उसको प्रस्तुत करूं। तो फ़िलहाल मेरी योजना में यही है। और उसके बाद मेरा एक बहुत दिनों से मेरी चाहत है कि मैं एक प्रेमचंद पर एक मुकम्मल किताब लिखूं, पूरी है प्रेम है, यानी कि प्रेमचंद के समूचे जो उनका वैचारिक लेखन है, जो उनका कथात्मक लेखन है, उस कथात्मक लेखन और वैचारिक लेखन पे एक विश्लेषण परक एक जो है संपूर्ण किताब मैं लिखूं, और ये मेरा एक इरादा है।
अच्छा, किस तरह की किताब?
क्योंकि प्रेमचंद पर मैंने यूँ तो अलग अलग काफ़ी लिखा है, लेकिन मैं एक पुस्तक की योजना के तहत मैं कर रहा हूँ।
हम्म, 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 नहीं, बहुत अच्छा है। आ, आज हम यहीं विराम लेते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद वीरेंद्र जी कि आपने इतना समय दिया। और वीरेंद्र जी से बातचीत करने का मतलब यह है कि कई खंडों में, कई बैठकों में इनसे बातचीत अगर होगी तो इनकी किताब और इनके अध्ययन पर, और दूसरी चीज़ ये कि एक व्यक्तियों का एक बहुत बड़ा संसार है जो वीरेंद्र जी जिनसे सीधे जुड़े हुए थे, लेखकों का, मुझे लगता है कि यशपाल जैसे लेखक और श्रीलाल शुक्ल जैसे लेखक और तमाम सारे जो पी सी जोशी जैसे व्यक्ति जो सामाजिक चिंतक थे, उसके अलावा जो दूर दराज के दूसरी भारतीय भाषाओं और अंग्रेजी के लोग हैं उनसे इनका संसार बहुत समृद्ध है और निश्चित रूप से उसके लिए कई घंटों की बातचीत होगी।
हाँ,
आज हमारी सीमा यह है कि हम बातचीत को यहीं समाप्त कर रहे हैं। जल्दी ही हम वीरेंद्र जी से फिर से एक अच्छी बातचीत के साथ आपसे रूबरू होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
धन्यवाद राम जी।